वैसे तो आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे होंगे जो म्यूजिक प्रोडक्शन के लिए एक से एक बेहतरीन वीएसटी plugins को यूज़ किया होगा, पर क्या आपको पता है कि कुछ ऐसे भी सॉफ्टवेयर आते हैं जो सिर्फ Hardware बेस्ड पे चलते हैं। मतलब अगर आप उसका फिजिकल Hardware लेते हो तो ही उस plugins को आप यूज़ कर सकते हो। एग्जाम्पल के लिए आपके पास कोई इंटरफेस है तो आप उसके सॉफ्टवेयर को उसमें यूज़ नहीं कर सकते। लेकिन कुछ ऐसी कंपनियां हैं जो अपने plugins को Hardware बेस्ड बनाती है, मतलब उस कंपनी के plugins को आप सिर्फ उस Hardware के थ्रू ही चला सकते हो। ऐसी एक बेहतरीन कंपनी है जो वर्ल्ड का सबसे बेस्ट सॉफ्टवेयर बनाती है, वो भी अपने Hardware बेस्ड पे, और ये आता है universal audio के तरफ से। आपने इसके काफ़ी सारे वर्जन को यूज़ किया होगा, जैसे universal audio twin, universal audio apollo solo, ऐसे करके काफ़ी सारे इसके जो है Hardware आते हैं जिसमें आपको फिजिकल सॉफ्टवेयर मिल जाता है। मतलब आप उसके सॉफ्टवेयर को यूज़ कर सकते हो अपने कंप्यूटर पे, डी डब्ल्यूज़ पे, रियल टाइम इफेक्ट में, यानी on board real time effect वाला प्रोसेसिंग आपको देखने को मिलता है। पर क्या आपको पता है कि ये plugins अब आपके लिए सॉफ्टवेयर वर्जन में अवेलेबल है। मतलब अगर आपके पास Hardware नहीं है तो भी इस plugins को आप यूज़ कर सकते हो मंथली सब्सक्रिप्शन देके। तो आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ इन्हीं plugins के बारे में। सो आइए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। एंड हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर देना, एंड इस वीडियोस को लाइक करना अगर आपको वीडियोस आगे पसंद आती है तो।
तो आइए देखते हैं कैसे इस सॉफ्टवेयर का हम लोग ट्रायल यूज़ कर सकते हैं। एंड 14 डेज़ का ट्रायल आपको मिलता है। तो अगर आप इसको ट्राई करना चाहते हैं तो डेफिनेटली कर सकते हैं। एंड मैं आपको इस वीडियोज़ में यही चीज़ें बताने वाला हूँ क्योंकि मैं भी खुद इस सॉफ्टवेयर को ट्राई कर रहा हूँ। तो आइए देखते हैं कैसे हम इस सॉफ्टवेयर को, अ, 14 डेज़ का ट्रायल जो इसका ले सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे गूगल पे आना है एंड यहाँ पे सर्च करना है universal audio एंड इसकी साइट पे आप आएंगे। सिंपली आपको इसको ओपन करना है, इसकी जो वेबसाइट है इसे ओपन करना है। एंड उसके बाद यहाँ पे देखिए U A D spark get 20 plus of the best U A D plugins in a low monthly price. तो बहुत पावरफुल plugins है एंड आपको बहुत कम रेट में मंथली प्राइस में मिल जाएगा। तो ये मैक एंड Windows दोनों वर्जन के लिए अवेलेबल है। तो अगर आप इसको लेना चाहते हैं तो डेफिनेटली ले सकते हैं, नहीं लेना चाहते तो आप इसका ट्रायल ले सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट माई ट्रायल पे मैं क्लिक करता हूँ एंड उसके बाद यहाँ पे ध्यान रखना है कि UAD Spark ये इसका नाम है बंडल का, plugins का जो आपको मिलेगा। एंड, uh, सबसे पहले यहाँ पे देखिए over 20 of our best UAD plugins for a low monthly price, no UA hardware required. तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि Hardware की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, आप सिंपली इसको ट्राई कर सकते हैं एंड इसको यूज़ कर सकते हैं मंथली सब्सक्रिप्शन पे। तो ट्राई 14 डेज़ फ्री, इस पर मैं क्लिक करता हूँ एंड उसके बाद आपके पास इस तरह के एक ऑप्शन आएंगे। सबसे पहले आपको यहाँ पे ईमेल आईडी डालने हैं, तो मैं ईमेल आईडी डाल के इसको स्किप करता हूँ।
उसके बाद यहाँ पे आ रहा है कि आप इसको मंथली ले सकते हैं या फिर ईयरली लेना चाहते हैं, आपके लिए कौन सा बेस्ट वैल्यू है वो बता रहा है। बट अभी हमें जो ये वाला प्लान है मंथली प्लान, इसको लेना है। 14 days free trial, then nineteen point nine nine dollar monthly आपको यहाँ पे पे करना है। Instant pro sound, run natively on Mac and Windows, always expanding library. तो यहाँ पे आप इस पे जा सकते हैं। सो मैं सिंपली सेलेक्ट मंथली प्लान पे क्लिक करता हूँ। तो अभी यहाँ पे आपको कुछ डिटेल्स भरने होंगे। डिटेल्स क्या भरने हैं देख लीजिए। सबसे पहले यहाँ पे आपको एक अकाउंट बनाना होगा। अगर आपका अकाउंट नहीं होगा, जैसे मेरे केस में मैंने अभी तक इस पर कोई अकाउंट नहीं बनाया, तो हमें अकाउंट बनाना पड़ेगा। तो मैं सबसे पहले अपना अकाउंट जो है वो बना लेता हूँ एंड उसके बाद यहाँ पे क्रिएट माई अकाउंट पे आपको क्लिक करना है। ओके, तो यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि यहाँ पे कैंसिलेशन बिफोर लिखा हुआ है तीस दस दो हज़ार बाईस टू अवॉइड गेटिंग बिल्ड। तो अगर आप चाहते हैं कि कैंसिल हो जाए आपका प्लान तो आपको एक दिन पहले इसको कैंसिल कर देना। 14 डेज़ का जो ट्रायल मिलता है, एक दिन पहले आपको ये जो प्लान है उसको कैंसिल कर देना है, तो आपका जो प्लान है वो कैंसिल हो जाएगा और आपको जो ये प्लान है, ये जो मंथली है, ये आपको पे नहीं करना पड़ेगा। ओके, तो यहाँ पे आपके सारे बिल डिटेल्स आपको शो करेगा, तो आपको यहाँ पे बिल डिटेल्स यहाँ पे भरने हैं एंड उसके बाद यहाँ पे पेमेंट इन्फॉर्मेशन आपको दिख रहा है, तो आपको यहाँ पे पेमेंट जो है वो भरना पड़ेगा, पेमेंट डिटेल, तभी आप इसको ले सकते हैं। बाय द वे मैं आपको बता दूं कि पेमेंट आपका कटेगा नहीं, जस्ट फॉर, uh, सिक्योरिटी पर्पज़ ये लोग यहाँ पे इस तरह से आपका जो पेमेंट डिटेल है वो लेते हैं ताकि वो मंथली सब्सक्रिप्शन जो प्लान है वो एक्टिवेट कर सकें अगर आपने कैंसिल नहीं किया तो। तो सिंपली हमें क्या करना है, आपको यहाँ पे पेमेंट डिटेल्स भरना है। आप चाहें तो एक्सप्रेस एंड आप चाहें तो यहाँ पे, अ, बिल डिटेल इस तरह से कंटिन्यू कर सकते हैं। तो मैं सबसे पहले इस इन्फॉर्मेशन को भर लेता हूँ एंड उसके बाद कंटिन्यू टू पेमेंट पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे हमारा जो सॉफ्टवेयर है वो डाउनलोड हो रहा है, आप देख सकते हैं ऑटोमेटिकली यहाँ पे ये डाउनलोड हो रहा है U A connect app. And यहाँ पे लिखा है थैंक्स और यहाँ पे नाम लिखा है ऑर्डर आईडी एंड यहाँ पे आपको वोल्ट यूएसबी ऑडियो इंटरफेस, बाकी सब कुछ दिख रहा है। एंड यहाँ पे आपको डाउनलोड यू ए कनेक्ट ऐप है, इस ऐप के थ्रू जो है ये चलता है। तो यहाँ पे मैक एंड विंडोज़ दोनों वर्जन दिया हुआ है, तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। एंड आगे का जो प्रोसेस है इसको डाउनलोड होने के बाद मैं आपको बताता हूँ। ओके, तो यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है एंड सिंपली आपको देखिए यू ए कनेक्ट करके जो ऐप है इसका, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है एंड आपके सामने इस तरह का सेटअप खुलेगा। मैं इस पेज को हाइड कर लेता हूँ एंड उसके बाद यहाँ पे एग्री एंड ये ऑटोमेटिकली वेरीफाइड होगा एंड इंस्टॉलेशन प्रोसेस आपका आएगा। तो यू ए कनेक्ट यहाँ पे आ रहा है, मैं सिंपली इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ जिससे ये ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो जाएगा हमारे मैक के अंदर।
ओके, तो इसको मैं क्लोज़ कर रहा हूँ एंड अभी क्या करने वाला हूँ, इसको भी मैं यहाँ से बंद कर देता हूँ इजेक्ट करके। तो अभी मैं चलने वाला हूँ यहाँ पे लॉन्च पैड के अंदर एंड यहाँ पे यू ए कनेक्ट नाम करके आपके सामने ऐप दिखेगा। सिंपली आपको इसको ओपन करना है। तो जैसे मैंने इसको ओपन किया, यहाँ पे यू ए कनेक्ट आ गया एंड अभी आपको सबसे पहला काम करना है एंड अभी सबसे पहले आपको लॉगिन करना है, वही ईमेल आईडी पासवर्ड डालना है जो अभी आपने बनाया था। तो मैंने जो भी ईमेल आईडी पासवर्ड डाला है वो सब मैं यहाँ पे डाल के इसको लॉगिन कर लेता हूँ। आपको भी लॉगिन करना है। तो जो plugins है वो हमारा इंस्टॉल हो चुका है एंड यहाँ पे देखिए UAD स्पार्क करके आ गया। हमें गेट स्टार्टेड पे सिंपली क्लिक करना है। तो जो आई लॉक अकाउंट है वो यहाँ पे कनेक्ट हो रहा है एंड जो भी plugins होगा वो अभी हमें यहाँ पे शो कर जाएगा एंड उसके बाद मैं आपको आगे का प्रोसेस दिखाता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो plugins है वो आ गया है एंड ऑटोमेटिकली ये जो है डाउनलोडिंग प्रोसेस में लग चुका है एंड ऑटोमेटिकली ये डाउनलोड हो रहा है। तो बेसिकली अभी जो सारे plugins हैं वो एक एक करके इंस्टॉल हो रहा है एंड, uh, थोड़ी देर बाद आई थिंक सारे plugins इंस्टॉल हो जाएगा। उसके बाद हम इसको चेक करने वाले हैं एंड मैं आपको इसका फाइनल दिखाने वाला हूँ कि कैसा plugins ये वर्क करता है एंड क्या रिजल्ट आपको दे सकता है। अब टाइम है इसको चेक करने का, तो आइए plugins ओपन करते हैं एंड सबसे पहले डी डब्ल्यूज ओपन करता हूँ एंड इसको ओपन करके देखते हैं कि इसका रिजल्ट कैसा आ सकता है। तो एक छोटा सा यहाँ पे प्रोजेक्ट है जो मैंने अभी हाल ही में किया है एंड इसको मैं अभी आपको सुनाऊंगा, बट उससे पहले मैं आपको सारे plugins दिखा देता हूँ universal audio के जो जो plugins आते हैं एंड फ्री में कौन-कौन से plugins मिलते हैं। बेसिकली फ्री तो नहीं है, आपको पंद्रह दिन का ट्रायल मिलता है, तो वो ट्रायल में क्या-क्या मिल रहा है वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आपको ये सुना देता हूँ जो मैंने बनाया, मैं हेडफोन्स लगा लेता हूँ।
हाल दिल किसको सुनाए, हाल दिल किसको सुनाए, आपके होते हुए हाल दिल किसको सुनाए, क्यों किसी के दर पे जाएं, क्यों किसी के दर पे जाएं, आपके होते हुए हाल दिल किसको सुनाएं।
तो ये जो वोकल है ये मैंने अभी हाल ही में रिकॉर्ड किया था कुछ दिन पहले, एंड ये वीडियो मैं बाद में शूट कर रहा हूँ, मतलब बाद में बना रहा हूँ क्योंकि मैं बीच में कहीं गया था एंड आने के बाद मैं दोबारा से इस वीडियोस को बना रहा हूँ। तो अभी मैं आपको universal audio के जो plugins होते हैं वो दिखा देता हूँ, कौन-कौन से plugins आते हैं। तो यहाँ पे जो आप plugins देख रहे हो, वैसे तो ये plugins स्टॉक है, मैंने इसका स्टॉक plugins यूज़ किए हैं एंड कुछ थर्ड पार्टी plugins यूज़ किए हैं। बट अगर आप universal audio के plugins यूज़ करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो, वो भी काफ़ी अच्छा है, बट उतना अच्छा रिजल्ट भी हमें नहीं दिया तो मैंने उसको अपने प्रोजेक्ट में से हटा दिया। तो मैं आपको दिखाता हूँ plugins एंड उसके लिए यहाँ पे ऑडियो यूनिट्स के अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पे universal audio U A D X करके है एंड ये वो plugins है जो आपको देखने को मिलता है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए R E V A compressor मिलता है, स्टूडियो मोनो दोनों मिल जाता है। एंड इसके अंदर क्या है कि ये जो कंप्रेसर है सेम वैसे ही वर्क करता है जैसे आपका दूसरा कंप्रेसर है। इसमें मुझे ज़्यादा कुछ खास डिफरेंस नहीं दिखा, इसलिए मैंने इसको यूज़ नहीं किया। एंड आगे चल के मैं इसको यूज़ करूँगा एंड देखूँगा, अगर अच्छा रिजल्ट आया तो मैं इसको लूँगा, अदरवाइज़ मेरे पास ऑप्शन है कि मैं खुद के स्टॉक plugin से इस जो सॉफ्टवेयर है, सॉफ्टवेयर है उसको यूज़ करके अपना गाना डिज़ाइन करूँगा या बनाऊँगा। यहाँ पे डिफ़ॉल्ट आप देख सकते हैं plugins लगा हुआ है। यहाँ पे काफ़ी सारे आपको जो है प्रीसेट्स देखने को मिल जाते हैं जिसको आप यूज़ कर सकते हो। स्पेशली वोकल्स के लिए भी यहाँ पे आपको दिया हुआ है, जो कि स्टार्ट here for vocals, ये सब plugins है जिसको आप यूज़ कर सकते हो अपने वोकल में भी। कंप्रेसर भी बहुत बढ़िया है, बट अभी इसको हम अच्छे से टेस्ट करेंगे, उसके बाद ही मैं आपको इसका रिजल्ट बता पाऊँगा, क्योंकि मैं आपको रिजल्ट नहीं बता रहा हूँ, जस्ट मैं आपको plugins दिखा रहा हूँ कौन कौन से plugins आपको इसमें मिल रहे हैं। एंड ये जो सॉन्ग है मैंने इसी स्पेशली plugins के लिए बनाया था, बट इस plugins को जब मैंने यूज़ किया तो मुझे उतना अच्छा रिजल्ट नहीं आया, तो मैंने इसको हटा दिया फिर। एंड अभी मैं आपको दिखाता हूँ और कौन कौन से plugins आते हैं universal audio के। तो यहाँ पे देख सकते हैं 1176 ए ई कंप्रेसर आपको देखने को मिल रहा है। तो ये, ये भी कंप्रेसर है, आप यहाँ पे देख सकते हो ए ई कंप्रेसर। एंड उसके बाद यहाँ पे एंड यहाँ पे 1176 L N R E V E compressor देखने को मिलता है। तो ये plugins है एंड कंप्रेसर काफ़ी सारे दे रखे हैं इसने इसके अंदर। और उसके बाद बस कंप्रेसर भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है, तो बस कंप्रेसर भी आप यूज़ कर सकते हो। बेसिकली बहुत ही बढ़िया है ये, तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हो। ए पी आई मिलता है आपको, A P I vision channel strip, जो कि आपने यूज़ किया होगा दूसरे plugins का, दूसरे कंपनी का, बट इसका जो रिज़ल्ट है वो थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा है। ये मैंने यूज़ किया था अपने गाने में एंड इसका रिज़ल्ट भी अच्छा था, बट अभी फ़िलहाल के लिए मैंने इसको यूज़ नहीं किया है। डिपेंड करता है सिचुएशन के ऊपर कि किस गाने के हिसाब से कौन सा आप यूज़ करना चाहते हो। उसके बाद आपको ब्रिज कोरस मिल जाता है यहाँ पे, तो ये ब्रिज कोरस आपको देखने को मिल जाता है। एंड अगेन मैं आपको एक और plugins दिखा रहा हूँ इसका।
तो यहाँ पे आपको टैप इको मिल जाता है, ये इसका टैप इको है। इसके अंदर भी आपको बहुत सारे प्रीसेट देखने को मिल जाएंगे। तो आप यहाँ पे से सिंपली जो है प्रीसेट के थ्रू भी जा सकते हो। और उसके बाद आपको यहाँ पे और भी काफ़ी सारे plugins देखने को मिल जाते हैं, जैसे, अ, हिट विला का EQ जो है वो भी बहुत बढ़िया है इसका। तो ये है EQ हिट विला का, इसको मैं यहाँ से रिमूव कर रहा हूँ एंड इसकी जगह पे मैं दूसरा लेके आ रहा हूँ। EQ मास्टरिंग के लिए भी दे रखा है, तो अगर आप मास्टरिंग में यूज़ करना चाहते हो तो इस plugins को यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे और भी काफ़ी सारे plugins हैं, जैसे L A two compressor, L A two A grey compressor, L A two A silver compressor. तो ये तीनों एक ही डिज़ाइन का है, बट थोड़ा सा अंतर है, ज़्यादा अंतर नहीं है। ये वाला कंप्रेसर बहुत अच्छा रिजल्ट देता है टेलीट्रॉनिक्स का। एंड यहाँ पे एक मिलता है प्री एम्प एंड EQ, जो कि बहुत ही बढ़िया है, शानदार है। अभी इसको मैंने यूज़ किया था अपने पिछले प्रोजेक्ट में, तो नेक्स्ट प्रोजेक्ट में आपको इसका डेमो भी दूंगा, दिखाऊंगा भी। स्पेशली माइक प्रीएम्प्स के लिए यहाँ पे मोड दे रखे हैं, तो जो बहुत अच्छे से वर्क करता है। यहाँ पे EQ है, फिर यहाँ पे आप देख सकते हो reverb है, टैप रिकॉर्डर है, कोरस है। इतना ही plugins आपको देखने को मिलता है। तो मैं आपको E Q P one A E Q ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो ये EQ है, बहुत ही बढ़िया है। अ, जितने भी plugins है इसके सारे Hardware के ऊपर बने हुए हैं, तो रिज़ल्ट भी ठीक ठाक ही देते हैं। बट ये सॉफ्टवेयर जो चल रहा है यह इनका Hardware पे नहीं चल रहा है, तो अभी कितना क्लियर रिजल्ट देगा मैं आपको तो नहीं बता पाऊँगा, बट हाँ आगे चल के मैं आपको इसका रिजल्ट डेफिनेटली बताऊंगा कि कैसा है। एक यहाँ पे प्योर प्लेट reverb मिलता है जो बहुत ही कम, अ, फंक्शन के साथ में आता है, बट बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो नोब है, लो कट है, reverb टाइम है। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको और भी टेप रिकॉर्डर मिल जाते हैं। तो ये इसका टेप रिकॉर्डर है। एंड लास्ट जो plugin इसके साथ में आता है वो आता है डी कोरस। ये भी मैंने यूज़ किया है, तो ये भी ठीक ठाक रिजल्ट दे देता है। तो ये कुछ plugins थे जो इसके साथ में आते हैं, स्टॉक plugins, जिसको आप यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा और भी कोई plugins आपको इस परचेज वाले वर्जन में देखने को नहीं मिलते। मतलब इसका पंद्रह दिन का जो ट्रायल होता है जब एंड हो जाएगा तो यही plugins आपको सिर्फ मिलेगा। इसके अलावा और कोई भी plugins आप नहीं ले सकते, क्योंकि ये Hardware पे नहीं चल रहा है, ये आपका सॉफ्टवेयर बेस्ड है। मतलब सॉफ्टवेयर तो है ही, बट ये आपका कंप्यूटर पे चल जाएगा किसी भी नॉर्मल बिना Hardware के। तो रिजल्ट आपको मैं आगे वाले वीडियोस बताऊंगा, नेक्स्ट जो वीडियोस बनाऊंगा उसमें दिखाऊंगा कि क्या इसके रिजल्ट है। फिलहाल के लिए अभी ये छोटा सा प्रोजेक्ट मैंने इसी के लिए किया था। एंड इसका साउंड आपको कैसा लगा ये भी कमेंट करके बताना। एक बार फिर से मैं आपको सुना रहा हूँ।
हाल दिल किसको सुनाए, हाल दिल किसको सुनाए, आपके होते हुए
हाल दिल किसको सुनाए, क्यों किसी के दर पे जाएं, क्यों किसी के दर पे जाएं, आपके होते हुए हाल दिल किसको सुनाएं। तो थैंक यू सो मच इस वीडियोस को देखने के लिए एंड मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियोस में। तब तक आप लोग स्टे ट्यून्ड रहना हमारे इस चैनल पे।